जी आज़का जो हमारा topic हे, वो है, whitening facial at home. ठीक है? कि घर में बैटके आप अपना facial कैसे कर सकते हैं? बिल्कुल! आप घर में बैटके facial कर सकते हैं. खुद करें, अपने साफ उत्रे हाथों से करें, अपनी चीजों से करें, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आज कर जाना बहुत मुश्किल है, और अगर जाते हैं, तो वनरिबिलिटी जो है, वो कोविट की बहुत ज्यादा होती है, तो यह बहुत बेतर है कि आप घर के अंदर अपनी स्किन का ख्याल रखें, गर के अंदर जो है, वो फेशल करें, सबसे पहले में आप पो बताती हूँ कि फेशल क्या होता है, फेशल जो है, इसके थ्री मेंग परपसे हैं, त्री इसके अपजेक्टिब्स हैं, वो क्या है, सबसे पहला तो यह है, कि यह आपकी स्किन से जो डेट लेयर है, उसको हटा उसके इलावा सेकंड क्या है क्या है इसके चिए सकीशा ये डीप क्लिंजिंग करता है ये आप की आप किसकी राज प्लेंज़ साही और आपको व्रचा करता है किसकी आपकी की शकी काल कि शचीज की जरूरतोती है इस तक उपफान गार्ण को शıldुरूरत आ इसे इसी तरह से हमारी सिर्श को बहुत सारी चीजों की जरूरत होती है जो कि अटो यह भी उन्ही अटरिशंshot कहते हैं तो यह सको पता पहंना को के टेजार में अबह रहे हुँ लेकिन मैं फिर से कह रही हूं मैं पहले भी कहते रही हूं कि अभी बीच नी आती और पूरी दुनिया में आती पूरी दुनिया में कहीं पे भी इस्तमाल नहीं की जाती है इसके ऊपर वर सम्हाओ हमारे हां उसको बेदर्दी से इस्तमाल किया जाता है और किसी भी तरह का फेशल हो कोई और यह अच्छी लग रही है लेकिन वो सकिं को बहुत खराब करती है बहुत नुकसां पहुंचाती है तो दो चीज़ें जिनको आपने एंवाइट करता है वो मैं सबसे पहले बता रही हूं पहली चीज है कि आप ब्लीच यह किसी स्टेप में यह फेशल की किसी स्टेप में जो दूसरी चीज है वह स्टीम अपनी स्किन जा रि tendon टो स्टेप एक तूबीच और एक स्टीम यह पूरी दुनिया उपसरी अनी हो चुके में यह निस आंट को तो आपने करना ही नहीं प्रमाइट कि आल होने ठीक है अब हम आजाते हैं कि सबसे पहुर्चाप क्या है सबसे पहला स्टेप होता है कि आप अपनी और थे एनलाइज से और आपकी और ड्राइ स्किन हो हग है हम हर तरह की स्किन टाइप के उपर एक शिकन टाइप जो पर आप besShell कर सकते हैं एक टाइप स्किन उपर आपने घर में खुद भी मेशल ट्राया नी करना और सुलन तो जाना ही नहीं है अगर आप चाहें, तो आप क्लिनिक पे जा के फेशल करवा सकते हैं, वो स्किन टाइप है, अक्टिव एक्नी वाले, जिस स्किन के ऊपर अक्टिव एक्नी हो, वो फुद घर में फेशल ना करें, तो ज्यादा बेतर है, उनके लिए बहुत अच्छा है, बहुत बेतर है कि वो किसी भी क्लिनिक में जो उस पर जाएं और वहां से ऐप्रेशल अले इसोन से वो लो ना करें, बहां कि सबस्किन टाइप्स ओ लोगा घरमे बेठे बेठे पेशल कर सकते हैं, ठ이कर है, जो पेश नबकर सबसे पहले step है Cleansing सबसे पहले आपने करनी है Cleansing Cleansing जो है वो आपके face से Make-up आपके face से आपका Sun Lock आपका Moisturizer जो भी ऐसी चीज जो के आपने face पे अब लाय की भी हो नॉर्म रूडीन की चीज़े हो सकते है जैसे Moisturizer होता है या कोई serum आपने लगाया होता है या कोई sun lock लगाया होता है अगर मेकप नहीं भी है तो जो भी चीज आपकी स्किन पर लगी वी है वो आपके पोर्स के अंदर जाकर सेटल हो जाती है तो आपके पोर्स को साफ करने के लिए डीप ली आपने सबसे पहला step step number one क्या लेना है मेहा की cleansing जिए वो दिखाएंगे देखे जेँ आपको बहुत ही जबरदस canoe Cheers जो भी जुह इस वो खेल दिखार हूं और तरीका या होता है पिर जो भी और फिर दिखाए हूं, यह जो है यह भी किसी भी skin type आप आड यूस कर सकते हैं और एवन mArt मिकुरघ सके यह ग्रेक्ट आज़ा था यह जो भी च्कर सकते हैं एक और मैं आपको दिखा रहे हूं जो के active acne वालों को भी जरूर करना चाहिए वल्के उनको इसलिगे करना चाहिए कि जब उनके pores cleanse रहेंगे तो आप देखिएगा कि नहीं होते आपको pimples कम बनेंगे ठीक है तो इससे दीक है कि यह मैं आपको दिखाएंगे गया आपने हातों को बिला कर लें उसके बाद आप इसके बाद आप इसको सारे के सारे तिप्स पर दिस्टिब्यूड करेंगे और उसके बाद आपने इसको जेंट ली इस्तरह से रभ करतेगे, पूरे के पूरे फेस के उपर यूज करना है, क्लिंजिंग जो होती है वो आप अपने आइस के अराउंट नहीं करते हैं, उसी तरह से फेस वाश पी आइस के अराउंट नहीं लगाते हैं, अगर मेकप लगावा हो तो वो आई मेकप रिमुवर्स मिलते हैं, उन से रिमुव क से से एक जी तर्फर पिके से लिग मा Council को राता है कि एप और हमेखने डिर ठीक्त हैं तो अपन harmfulAY के ़िए निगाएं लिए और यहां पर लिए फहें कर देशा ऑसकेुछ वश कर देश्टिबिविट – और भर इस निए और उसके बाद उसके और आप खिले पानी से Merci साफ कर लेंगे उसे ठीक है फिर आम आजाते हैं जी थर्ड स्टेप थर्ड स्टेप क्या है इक्सफोलियेशन अच्छा इस इस पोलियेशन जो होती है वह बहुत जरूरी है अंदर रड़ ग्रीन कलर की वह एंजायमेटिक पील पड़ी है वह प्लीज लेयां सामने ग्रीन कलर कि परρι लेंगे वह अच्छा इसमें ये भो टा है कि जो ऑलियेशन होती है वो बहुत इंपॉर्टन स्टेप होता है एक्सकुलियेशन जो होती है वह आपकी स्किन सेस्टेड लेयर को उतारती है मैं आपको डो तीन तरह की और यह सारी की सारी थाले शोयति हुड और यह सारी की सारी जो है यह दिफरेंट न्मकीं। सवह से हिसाब letters by epic लίинки यह ए तो से लगध। ही हिसाब आपको गरें रहिए इससे आपको दिखावर्य हैं थैके इंजायमेनिक पील इसधे जो है। आप exfoliate करते हैं, ठीक है, यह उन लोगों के लिए है, जिनकी skin के ऊपर जो है, वो active acne है, whiteheads है, blackheads है, यह skin बहुत ज्यादा oily रहती है, ठीक है, यह उनके लिए है, अब मैं आपको कुछ और जो है, वो दिखाने वाली हूँ, exfoliations, इसमें देखें, यह exfoliating gel, जो है, यह उन लोगों क हुआ है, या फिर जो है, वो suntan हुआ है, ठीक है, तो यह उन लोगों के लिए बहुत ही बहतरीन है, ठीक है, फिर मैं आपको एक और दिखा रही हूँ, यह कोई किसी भी skin type वाले जो है, वो use कर सकते हैं, ठीक है, यह भी exfoliation है, exfoliation कितनी देर करनी चाहिए, यह भी मैं आपको सारे के सारे steps जो है, वो दुबारा repeat करती जाओंगी, exfoliation जो है, obviously आप eyes के around नहीं करते, आप full face पे और neck पे exfoliate कर सकते हैं, even आप अपने hands and feet पे भी कर सकते हैं, ठीक है, अच्छा, अपने आपको एक और पीलिंग जेल दिखा रही हूँ, अच्छा, यह पीलिंग जेल और यह पील, ठीक है, यह जो है, यह deep peeling करती है, और यह जो है, यह basically surface के ऊपर करती है, this is called as enzymatic peel, जो के exfoliation कराती है, आपकी skin की, यह जो है, यह deep peel करती है, इसको आप facial में रखना चाहते हैं, आट करना चाहते हैं, तो आप पूरे महीने में सरफ एक दफा करेंगे, बार बार नहीं कर सकते हैं, यह three मैं आपको दिखा दी है, अचा जी, अब होगी हमारी exfoliation, अब जब हमने exfoliation कर ली तो उसके बाद हमने क्या करना है, exfoliation के बाद आप अपने face को साफ कर देंगे, सबसे पहले हमने की cleansing, cleansing जो है, वो आपने 10-12 seconds करनी होती है, यह मिन्तों के लिए नहीं की जाती ह मिनित के लिए होती है, seconds के लिए होती है, तो 10-12 seconds के लिए होती है, वो more than enough होते है, for full face and neck, ठीक है, उसके बाद आजाता है, face wash, face wash तो आपको बता ही है, कितनी दिर लगती है, क्या मतलब क्या 3-4 seconds लग जाएंगे उसमें, उसके बाद पिर आजाता है, क्या कहते है, exfoliation, exfoliation ज आपको नहीं required होती है, उससे जादा मत करें, और exfoliation जो है, वो आपने अपनी eyes के around, जो skin है, उसके उपर नहीं करनी होती है, ठीक है, उसके बाद आजाता है, next step, अब आपने इसको wash कर दिया, next step है, facial massage, facial massage जो है, वो बहुत ही जरूरी step होता है, और बहुत important step होता है, क्यों, because facial massage के थू है, वो हम अपने muscles को एक तम से टोन अप कर लेते हैं, ठीक है, अब जैसे मैं आपको ये वाली क्रीम दिखा रही हूं, for the massage, ठीक है, आप भी कोई भी massage cream भी ले सकते हैं, मेरे हमारे पास तो जैसे बहुत सारी है, तो अब दिखा देते हैं, जैसे मैं आपको ये मिचोर हो ये जिनकी स्किन जो है थोड़ी ड्राइ साइड पर हो, इसको यूज कर सकते हैं, और जिनकी अक्नी प्रोन है या वाइट बनते हैं, तो यंग स्किन है वो इसको यूज कर सकते हैं, तो ये दोनों में आपको massage cream दिखा रही हूं, जो आपने massage के लिए यूज कर द जरूरत नहीं है, ये जो बिल्कुल आपकी छोटी वाली finger होती है, उसके आपने आपने आइस के अराउंड मसाज करना है, और उसके बाद बाद बेसिकली जो है आप अपनी टू फिंगर्स को ज्यादा तर यूज करेंगे, तो आपने इस टारेक्शन में मसाज करनी है, मसाज करने के आपको जरूरत नहीं है, ठीके जी, ये हो गया, अब इसके बाद क्या स्टैप आता है, मसाज जब आपने कर ली तो उसके बाद आपने हल्का सा पानी लगा के इसको हटा दिया, जो अगर आपके उपर एक्सेस बच गया है, मॉइस्चुराइजर का, मसाज क् आप टिशू पेपर से हटाएंगे, पानी से वाश करने की जरूरत नहीं हो गया, जब आपको कर लेंगे तो नेक्स स्टैप क्या है, जी हां, नेक्स स्टैप है मास्क, अब मैं आपको डिफरेंट तरा के मास्क दिखा रही हूं ठीक है, इसको देखें ये जो है, ये जो है इसको आपने अपवर डिरेक्शन में पील आफ कर लेना है, इसको आप खेंच के उतारते हैं, ठीक है, उसके बाद मैं आपको दिखा रही हूं, शीट मास्क, ये जो है, ये जो है, ये जो है, ये उन लोगों के लिए शीट मास्क है, जिनकी स्किन थोड़ी ज्राइ है, ये ब्राइटनिंग चाहते हैं, ये जो है, ये उनके लिए है, जिनकी स्किन पर वाइट है, ब्लाक है होते हैं, और ओली स्किन है, ठीक स्किन है, ओली स्किन है, ये उनके लिए है, ये जो मैंने आपको पहले दिखाया था, ये बेसिकली उनके लिए है, जो के जिनकी स्किन पर active acne है तो यह anti acne help करता है या फिर इसलिए भी होता है कि आपकी skin detoxify हो जाए आपके pores जो है उनके अंदर तक इसकी medicine चली चाहे तो यह active acne वालों के लिए बहुत अच्छ है ठीक है जी और यह जो है यह skin lightning किसी भी स्किन टाइप वाले इसको यूज कर सकते हैं तो यह देखे मैंने आपको डिफरेंट तरा के मास्क जो है वो दिखा दिखा दिया चीकर मास्क जो है वो 15 मिनिट से लेके 30 मिनिट तक लगाया जाता है अच्छा मैं आपको यह बता दूं जैसे इसको वाश करके उतारन करते इनको जब आप उतारेंगे हटाएंगे तो जो एक्सेस आपकी स्किन पर लगावा होगा उस सारे का सारा आप इधर उदर लगा करा लें ठीक है वाश नहीं करना यह तो हो गया जी यह वाला स्टेप कि हमने मास्क लगा दिया अब मास्क के बाद किस चीज की बारी मास के बारी आती है जी टोनर यहां पर मैं सरफ एक ही टोनर दिखा रही हूं बहुत सारे टोनर से में बहुत दफा दिखा चुकी नहीं हूं पर मास के बाद जो नेक्स्ट एसेंशल स्टेप है यह तो आपने टोनर को डेफिनेटली यूज करना है जब आप टोनर को यूज कर तोनर को यूज करें और यूज नेक्स प्रीज सरव एक पर उसके बाद आपने सरम लगाना किसी बीजर बाद कर दिस था सकता है और शकीन ताइप के हिसाब से यैप के लिएद एसके को अपना जाहते है वाइद मिलागा चाहते है उसके लावा जो अर नाय जरवा इसकेर वा लिंकल्स थाग network थें हैं या रिंकल्स है वह हैवाइलओ तरहा कि अवेलिग्ल आप वो सिर्म लगा सकते है ठीक है और यimaan लिए वरा लाइन के छ़गाने के लाप क्या करना है क्या वैं उसके सल कखुप रहते है जी हां उसके सरीवर है क्या लाच्ट distrizer लगा सकते हैं और शुराइजर लगाने के बाद एक और सटैप क्या होगा कि इस वकद आपने मुइस्चराइज कर लिया तो अगर डे टाइम है उसके बाद आप संब्लॉक लगाएंके अगर शाम हो चुकी ली है माः गुजर चुकी ली है तो उसके बाद आपको दूस तो यह सारे के सारे हैं essential steps जो के घर में आप कर सकते हैं अपने लिए और facial कर सकते हैं skin को healthy रख सकते हैं skin को brighten up कर सकते हैं skin को whiten up कर सकते हैं skin whitening भी होती है और उसके इलावा dead skin उतरती है तो जो चीजे आप अपनी routine में लगा रहे होते हैं उन सबकी absorption अच्छी होती है और उससे skin जो है वो बहुत healthy और बहुत brighten up और बहुत अच्छी रहती है ठीके जीट